Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 9 हिंदी की वर्कशीट नंबर 58 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 58 को। आज की हमारी वर्कशीट भी काफ़ी आसान रहने वाली है और आज की इस वर्कशीट में हम बात करने वाले हैं व्याकरण की। व्याकरण में हम अनुच्छेद लेखन को समझने की कोशिश करेंगे। अनुच्छेद लेखन क्या होता है, कैसे लिखा जाता है, ये हम समझेंगे। साथ ही साथ आज का जो हमारा टास्क है इस वर्कशीट का, हमें एक अनुच्छेद लिखना है और अनुच्छेद का विषय रहेगा प्रदूषण। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की हमारी इस वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी वर्कशीट नंबर 58 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 58 है। हमारा विषय हिंदी है और आज की दिनांक है 20 नवंबर 2020। अनुच्छेद लेखन गद्य की एक विधा होती है जिसमें किसी विषय पर लिखित रूप में अपने विचार सोच समझकर हम लिखते हैं और उनको हम साझा करते हैं। और जो हम विचार लिखते हैं वो विचार हालांकि संक्षिप्त होते हैं लेकिन अर्थपूर्ण होते हैं, यानी वो काफ़ी मजबूत होते हैं। मजबूत इस दृष्टि से, अर्थ की दृष्टि से, क्योंकि हम कम शब्दों में अपनी बात कहने का प्रयास करते हैं। इसमें छोटे-छोटे वाक्य शामिल होते हैं जो एक दूसरे से जुड़े होते हैं, यानी अगर हमें अनुच्छेद लिखना है तो हमें लंबे वाक्यों से बचना चाहिए। इसमें मुख्य बिंदुओं को शामिल कर मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ इत्यादि का प्रयोग भी हम कर सकते हैं। इससे वाक्य अधिक व्यवहारिक बनाया जा सकता है, यानी कि इसमें हम दो पंक्तियाँ, काव्य की पंक्तियाँ हैं, मुहावरे हैं, लोकोक्तियाँ हैं, इनको प्रयोग में कर सकते हैं ताकि अनुच्छेद और ज़्यादा प्रभावशाली लगे। अनुच्छेद लेखन में वाक्य को दोहराना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर हम दोहराते हैं तो उतना प्रभावशाली नहीं लगता है। आज की इस वर्कशीट में भी हम एक अनुच्छेद है वो लिखने का प्रयास करेंगे। जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे घरों में या आसपास पिछले दिनों में बहुत से त्यौहार या पर्व मनाए गए। दिवाली अभी हमने मनाई है, दिवाली से पहले दशहरा, ईद और उससे पहले जो दुर्गा पूजा, जो हमारे नवरात्रों का त्यौहार था। तो हमारा देश त्योहारों का देश है, रंगीन देश है, हर दूसरे दिन त्यौहार होता है। आने वाले दिनों में हम छठ पूजा भी मनाने वाले हैं। तो बहुत सारे त्यौहार मनाए हैं, लेकिन त्यौहार का मतलब होता है शिक्षा, हमें कुछ सीख मिलती है, प्रेरणा मिलती है और उस प्रेरणा को हमें जीवन में अपनाना होता है। लेकिन कई बार जाने में अनजाने में भूलवश हम कुछ ऐसा करते हैं कि वातावरण प्रदूषित या दूषित हो जाता है। हालांकि इसका उद्देश्य कतई नहीं होता कि वातावरण प्रदूषित किया जाए, लेकिन जाने अनजाने में या जनसंख्या वृद्धि बहुत ज़्यादा हो गई है, उसके कारण विशेष तौर पर शहरों में ऐसी समस्या आ जाती है।
प्रदूषण की स्थिति और इसके कारणों पर सोच विचार कर इसका शीर्षक लिखते हुए एक अनुच्छेद लिखना हमें, यानी कि इसके कारण प्रदूषण होता है, चाहे वो जल प्रदूषण हो या वायु प्रदूषण हो या ध्वनि प्रदूषण हो। जब हम त्यौहार मनाते हैं तो उस वक्त कई बार ऐसा हो जाता है। तो हमें प्रदूषण की स्थिति के ऊपर एक अनुच्छेद लिखना है। उसमें हमें किसके ऊपर चर्चा करनी है कि प्रदूषण की स्थिति क्या है, उसके कारण और निवारण दोनों की बात करनी है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं और एक अनुच्छेद लिखने का प्रयास करते हैं। इसके लिए हमें कुछ तस्वीरें भी दी गई है जिनसे हम थोड़ा सा अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ पे जो तस्वीरें दी गई है, यहाँ ये प्रदूषण की तस्वीर है। दूसरे में हमें क्रैकर्स पटाखे दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर भी हमें पॉल्यूशन दिखाई दे रहा है, कचरा बिखरा हुआ है। यहाँ पर भी हमें क्रैकर्स दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पर ध्वनि प्रदूषण है और यहाँ पर क्रैकर्स की इमेज है और यहाँ पर हमें वायु प्रदूषण दिखाई दे रहा है। और शायद प्रदूषण है उसके बारे में ज़्यादा चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। हम दिल्ली वालों से बेहतर शायद कोई नहीं जानता कि प्रदूषण क्या होता है और कैसे हमें अफेक्ट कर सकता है। तो चलिए हम एक अनुच्छेद लिखने का प्रयास करते हैं। इसका शीर्षक रहेगा प्रदूषण कारण एवं निवारण। विज्ञान के इस युग में मानव को जहां कुछ वरदान मिले हैं वहां कुछ अभिशाप भी मिले हैं। कुछ हमें वरदान मिले लेकिन साथ ही साथ अभिशाप भी है, यानी विज्ञान के दुष्प्रभाव भी होते हैं। प्रदूषण एक ऐसा अभिशाप है जो विज्ञान की कोख से जन्मा है और जिसे सहने के लिए अधिकांश जनता मजबूर है, क्योंकि इसका कोई समाधान अभी तक हम नहीं निकाल पाए हैं। प्रदूषण क्या है सबसे पहले ये समझते हैं। प्रदूषण का अर्थ है प्राकृतिक संतुलन में दोष पैदा होना, न शुद्ध वायु का मिलना, न शुद्ध जल मिलना, न शुद्ध खाद्य पदार्थ मिलना, न शांत वातावरण मिलना, ये सब प्रदूषण होता है। प्रदूषण कई प्रकार का हो सकता है, जैसे वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण। अब हम बात करेंगे कि प्रदूषण के दुष्प्रभाव क्या होते हैं। तो प्रदूषण के कई दुष्प्रभाव होते हैं कि इन सभी प्रदूषणों की बात करें, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण या ध्वनि प्रदूषण के कारण मानव के स्वस्थ जीवन को खतरा पैदा हो गया। खुली हवा में लंबी सांस लेने तक को तरस गए हैं हम। गंदे जल के कारण कई बीमारियां फसलों में चली जाती है, जो मनुष्य के शरीर में पहुंचकर घातक बीमारियां पैदा करती है। भोपाल गैस कारखाने से रिसी गैस के कारण हजारों लोग मर गए थे और कितने ही अपंग हो गए थे।
पर्यावरण प्रदूषण के कारण न समय पर वर्षा होती है, न सर्दी गर्मी का चक्र ठीक से चलता है। सूखा, बाढ़, ओला आदि प्राकृतिक प्रकोपों प्रकोपों जो प्रकोप है उसके कारण भी प्रदूषण ही होता है। प्रदूषण बच्चों के लिए और बुजुर्गों के लिए हानिकारक है, साथ ही साथ हर एक व्यक्ति के लिए, वन्य जीवों के लिए भी उतना ही हानिकारक है। तो ये थे प्रदूषण के दुष्परिणाम क्या है। उसके बाद हम बात करेंगे कि प्रदूषण के कारण क्या है। मोटे तौर पे हम समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि हमें ज़्यादा लेंथी भी नहीं करना इसको। प्रदूषण को बढ़ाने में कल कारखाने, वैज्ञानिक साधनों का अधिक उपयोग, बढ़ती हुई आबादी, बढ़ते वाहन, फ्रिज, कूलर, एसी, ऊर्जा संयंत्र आदि मुख्य तौर पर दोषी है। हालांकि इन सब के पीछे जो बड़ा दोष है वो है बढ़ती हुई जनसंख्या, क्योंकि जितनी जनसंख्या अधिक होगी हम इनका उपयोग उतना ही अधिक करते हैं। प्राकृतिक संतुलन का बिगड़ना भी एक मुख्य कारण है। प्राकृतिक संतुलन क्यों बिगड़ा है? वृक्षों को अंधाधुंध काटने के कारण। वृक्षों को अंधाधुंध काटने से मौसम का चक्कर बिगड़ गया है। घनी आबादी वाले क्षेत्रों में हरियाली न होने से भी प्रदूषण बढ़ा है। इसलिए हमारी दिल्ली में प्रदूषण की समस्या अधिक रहती है क्योंकि यहाँ पे घनी आबादी है और पेड़ पौधे गायब हो चुके हैं। अब इसको ठीक कैसे किया जा सकता है, सुधारा कैसे जा सकता है, निवारण के उपाय क्या हो सकते हैं? तो विभिन्न प्रकार के प्रदूषण से बचने के लिए चाहिए कि अधिक से अधिक पेड़ लगाए जाएं, हरियाली की मात्रा अधिक हो, सड़कों के किनारे घने वृक्ष हों, आबादी वाले क्षेत्र खुले और हवादार होने चाहिए, हरियाली से ओतप्रोत होने चाहिए, कल कारखानों को आबादी से दूर रखना चाहिए और उनसे निकले प्रदूषित मल को नष्ट करने के उपाय के बारे में भी हमें सोचना चाहिए। साथ ही साथ हमें सार्वजनिक वाहन है उनका उपयोग करना चाहिए, इससे भी हम प्रदूषण की समस्या को कम कर सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी वर्कशीट जिसमें हमें अनुच्छेद लेखन का टास्क मिला था, जिसमें हमने प्रदूषण कारण और निवारण पर अनुच्छेद लिखने का और उसको समझने का प्रयास किया। आप इससे भी बेहतर लिख सकते हैं। मुझे उम्मीद है जो स्टूडेंट्स मेरे चैनल के ऊपर हमारे साथ बने हुए वो काफ़ी अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। आपका भविष्य काफ़ी उज्जवल है, तो आप इससे भी बेहतर लिख सकते हैं और उसको लिखने का प्रयास ज़रूर कीजिएगा। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा। इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और उम्मीद करता हूँ आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी, आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, घर पर होंगे। ऐसे ही बने रहिए, खुश रहिए, हंसते रहिए। Thank you, bye bye, have a nice day.